इस question में कहा गया है कि matrix A equal this है matrix B ये है तो A भी matrix कौन सी होगी मैं A और B को multiply करने के बाद जदि ये वाला element निकाल लेता हूँ ये वाला element 1 आया तो फिर ये दोनों तो पक्का गलत हो जाएंगे और जदि यहाँ पर 5 आया तो फिर ये पक्का गलत हो जाएगा और जदि वन या 5 कुछ भी ना आया तो फिर पक्का D ही करट हो जाएगा तो इसलिए पहले मैं ये वाला element निकालता हूँ ये वाला element निकालने के लिए मैं first row को first column से multiply करूँगा यहाँ पर मेरे को 5 मिल जाएगा और आप देख सकते हो कि बागी सारे element सेम है केवल इन दो matrix में ये वाला element और ये वाला element different है तो अब इन में से कौन सा correct है ये देखने के लिए मैं यहाँ वाला element निकालता हूँ ये वाला element निकालने के लिए ये third row first column वाला element है इसलिए इसकी third row को इसके first column से multiply करना हुगा और third row को first column से multiply करने पर क्योंकि minus two आ रहा है इसलिए मैं क्या रखना हूँ कि वी ही करक्ट्वाश है